सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियो के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सबस्क्राइब करें और बैल आइकन पर क्लिक करें सबस्क्राइब कराची मैं हूँ आपकी होस्रिजा सेफी और महारा आपका साथ बंदर रहता है आपके सामने मौजूद है बहुत सारी खबर और तफसर बेबाग तफसर के साथ जी जी तू आपको पता है मौसम कैसा है क्या है लाइफ प्रोग्राम होता है थोड़ा सा आज हम लेट हो गए हैं आते वे कराची से होता है प्रोग्राम आपको पता है लाइफ स्टूडियो से और कराची की जो सूरत हाल है वो अलमान अलहफीज वाली है कि हम बिल्कुल जानते हैं कि आप भी इस वक्तानी किस सिनारियो में होंगे किस हालात से गुजर रहे होंगे डिफिनिट सी बात है रिल केर about you as well और इसमें कोई दोरा ही नहीं कि कल जो बारश जो अबरे रहमत बरसी उसको किस तरहां से लोगों ने यहां कि इस शहर के जहमत पे कनवर्ट करके लोगों तक पहुंच आई गया और जिस तरहां कि सिनारियो जस्ट हैं पूरे शहर से मौसूल हो रहे है ना सिर्फ पचीस सालों का उठा के आप रेकॉर्ड देख लें यह खबरों को अगर आप देख लें तो कमोबेश इसी तरह की खबरे रही हैं बारश के बाद हमेशा यही सूरतियाल है और बड़ असके साथ कहना यह पढ़ता है कि शहर कराची की ही अगर बात कर ली जाए जो मुलका स कर दो मुलका से बाद हमेशा है कि शपनार इसी तरह की खबरों के साथ के वढ़ता है कि शहर को अगर आप लेक। वेल्कम बाक जी आज़ा टोल यू अनिश्यली के टेक्निकल के इशूस लाइव में होते हैं टेक्निकल गलिच के वजासा हमें जाना पड़ा ब्रेक पे लेकिन ये जी आप तक फिर भी हम इस सक मौजूद है और आपके साथ मौजूद है अच्छा बात हो रही थी कि शहर की सुरतहाल हैं गल्कुल आपने सही का और बिल्कुल प्रोग्राम के आओवाज में आपने बात की कि कमुबेश ऐसी ही सुरतहाल हर दौर में रही है बारिश के बाद और सुरतहाल मजीद उस सक भी खराब हो जाती है जब बढ़िली की फरहन महतल हो जाती है ये कोई पहला इसके बारे में पेश की इतला भी थी लेकिन उसके बावजूद भी इदारे एक दूसरे को कुस गुरुबार ठहराते रहे और आज की अगर बात कर ली जाए तो पूरे जो सिंध है जहाँ जब बारिश होई हैं महाँ पर आज तालीम इदारे बंद हैं यह हमारी कारकरदगी का एक मुझे कल मेरे खाल से वजीर बल्दियाद सी एम सिंध और गवर्नर सहाब या मेर सहाब एड्मिनिस्ट्रेटर कमिश कि पर आज साब के रिमार्ग जाता है आजा रहे थे कि जब उन्होंने कहा कि एक खड़ा होता है फैर मेनाम नहीं लेसे कि डेफिनिट सी बाते इस्चूज है क्या करें बोलेंगे तो फिर बड़ा मसला हो जाता है उन्हें कहा कि जी लोग इस तरह से रिटायर होते हैं खड जी दिल चाहता है मेन रोड पर सेनेमाज खुले वे हैं मेन सडक पर पार्क खुले वेैं तो जब यह सुनीचाल होगी तो कैसे कराची कि आप निदाम को छीक कर सकते हैं सेवेश निदाम को बहतर करने के लिए या सिस्टेम को जी इनफ्रस्टुचर है उसको बहाल करने के या उसमें नई लाइने डालने के लिए आपको खुली जगह मिलेगी तो कहीं डालेंगे ना इसी तरह आप और अंदर गल्यों में चले जाएं गल्यों गल्यों में जो अबाद कर दी हैं जिनके लिए अगर जो इलीगल है और अभी इलीगल इतनी तामिरात हो रही है शहर से अब आपकी सोच है एक दरजन जो है वो फ्लैट खड़े किये जा रहे है इन चीज़े खड़ी की जा रही है बेहंगम तरीक ऐसे मदब आप ऐसे ही रहे है खाली के मेरे खाल से जो जो चोटी से जो जिसे में रोड कह देते हैं वो में रोड तो नहीं बचा खेर वो भी एक पतली सर्विस लेन की तरह हो गए रोड मी आपे सारे में शारे फैसल को यह आप देख लें उस पे तरह कबजें तो बरहाल तो आप ने इस तरह से कर दिया है कि मेरे खाल से उन पर भी रह बाकी रह गया है कि जी उन पर भी आप खड़ी करने तामिरात बना दे कि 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 इस पर हवाई जहाज लेकर यह गूम सकेंगे लोग सड़क पर तो नहीं गूम सकते मैं समझते हूं बिल्कुल आपने सही कहा कि यही इस वक्त शहर की सूरत है इसी तरह कंजस्टेड शहर है तंग गलिया है और क्यूंके तंग रोड भी गलियों के शकल इस्तियार कर गाया और सड़क किनारे बैड के चाय पराठा और पकोड़ों की दुकान पर खड़े हो जाना इससे बात नहीं बनेगी आपको डिलिवर करना पड़ेगा और यह चीज़ काम बिल्कुल भी नहीं आने वाली लेकिन आप बिल्कुल इतमनान रखिए क्योंके हमारे लोग बिल्कुल आगी बड़ेशी आपको बताए है रावल पिंडी में पार्क फाज का त्यारा गिरकर तबाव होगे हमने समय समय सब्से बड़ी और सबसे अफसोसना खबर रही पार्प़ोंके इपको इन वाल पिंडी में और अमने समय सब्से पराद के जामा होने की इतला मुशूल के लोग थे और इसके इंदर ने पाक वाच के जो है बहुत सारे जबान थे बहराला एक दफ़ा पर एक बड़ा फोस्टना का वाकिया और इसके हवाले से मज़ी तफसीलात भी आज आज आपका प्रोक्राम से खुट देंगे कराची में बारिश के बाइस आज तमाम तालीमी इदारे बंद हैं जी महग मैं तालीम सेहत ने कली बता दिया था और आज जितने भी स्कूल है और यसाई चीज़े हैं वो बंद है अच्छा ठीक है इस वक्त कौन प्रेस कांफरेंस करें जी ठीक है अच्छा हम खबरों का सिल से ताजियत करना चाहूंगा मैं इंसिचूट अफ सिडिक सरी इसलावबाद का बेहत बश्कूर हूँ के इनों ने आफरिकन कांटिनन्ट की एहमियत को सामने रखते हुए आज आफरिका डे का फैसला किया अजाब साब जानते हैं कि हमारी अडवाईजरी कांसल में भी हम इस पर तबादा ख्याल कर चुके हैं कि आफरिका वो कांटिनन्ट है जिसमें माजी में हम वो तवज्जव न दे सके जो हमें देनी चाहिए थी और इसमें बेपना पुटेंशल है हमारे ट्रेड का इन्वेस्पन्स का बेपना पुटेंशल है और हमारी वहां बहुत गुडविल मौजूद है जब वो अपनी आजादी की जदोजहद में मशूल थे और अपनी सेल्फ डिटर्मिनेशन के लिए जुस्तुजू कर रहे थ तो पाकिस्तान का किरदार नुमाया था और उसका जो अफरिकन कांट्रीज हैं वो एतराफ भी करती हैं चुनाचे हमने दो फैसले किये हैं एक इन्शाललह अक्वामे मुतहदा का अजलास जो सिप्टेंबर में होता है उसके फौरी बाद हम दफ्तर खारजा में एक आफरि कांट्रिंस मुनकत कर रहे हैं जिसमें जितने हमारे अफरिकन मिशिन्स हैं उनके जो सफीर हैं उनको मदू किया जाएगा हमारे जो यहां पाकिस्तान में जो उनके मुक्तलिफ अफरिकन कांट्रीज ने अपने नुमाइंदगान नामजद किये हैं उनके कांट्रिजनल्स ह उनको मदू किया जाएगा और इन्शालला वो नुमाया हजरात जो आफरिकन कांटिनन्ट में तिजारत करते हैं ट्रेड में दिलजस्पी रखते हैं उनको भी मदू किया जाएगा ताकि मिलकर हम इस कांटिनन्ट के बारे में एक मर्बूत कॉम्प्रिहेंसिव फार रीचिंग पॉलिसी जो है वो हम लुक आफरिका पॉलिसी जो है हम उसको अपनाएं और उस पर आगे बढ़ें क्योंकि हम समझते हैं बेपना पोटेंशल मौजूद है इसके साथ साथ दूसरी जो मैं एहम बात करना चाहता हूँ और मैं शुकर गुजार हूँ हमारे जो अडवाइजर हैं कॉमर्स के जनाब रजाग दौद साथ वो भी इस चीज़ से मुत्तफिक हैं कि इस कांटिनन्ट का जो पोटेंशल है उस से हम पूरी तरह मुस्तफीद नहीं हो सके चुनाचे उन्होंने एक बहुत बड़ा फैसला किया है और वो फैसला मैं आप से शेयर करते हुए मुझे मुसर्ण हो रही है और उन्हें फैसला किया है चिस जो कमरिशल काउंसलर्स हैं जो उनकी वजारत से मनसूब हैं और वो यूरप के मखिर ममालक में हम उन पोस्ट को शुकर है यह भी ख्याल आया कि इसको भी टाप करने की जरूरत है यहां पर भी अपना वर्किंग लेशन जो बिल्ड करना है इससे पहरें जो पहले जो फॉरें डिप्लामसी रही है उसमें कभी कंसिडरेशन में शायद राई ही नहीं यह एक बहुत बड़ा कॉंटनेंट है बड़े इंपॉर्टन मुल्क हैं जो रीजिन के अंदर बहुत तेजी से तरकी कर रहा है तो यकिनन उनके साथ जो है वो डालोग जरूरी है जी बड़े जी यही बॉटम लाइन है और इसी के ओपर भी गुफ्तगू करेंगे आज के पर जोईन करेंगे आज आपसे ही गुफ्तगू करेंगे सारी इसी हवाले से तो जी एक ब्रेक पर जाने से पहले आज की बात करते हैं आज का ब्यूटिफल सा वाड़रॉब हमें हमारी बहुत ही प्याइस से दिजाइनर रहरा ब्रैंड क की है बहुत ही खुबसूरत बनाये गया है zdz में बहुत ही खुबसुरत बनाये गया है और साथ ही साथी अजी ऐ बहुत अच्छा है जी ट्राउजर पे भी और बहुत हलका फुलका है यह सिल्क यूजरी लोग कहते है बहुत मोटा कपड़ा होता है उसमें गर्मी लगती है लेकिन यह जो फैब्रिक है करें चाहिए अमेरिका से पाकिसान से इंडिया से बहार से कहीं से भी करें आप दुनिया किसी कोई से भी और करें जी आपकी शिप्मिन आप तक इसली पहुन जाती है ता थांक यह सो वेरी विच सनूबाइब एस बीटिफुल ड्रेस जी इसके साथ एक प्रिक पिस देए ब् आप देख रहे हैं फ्रोग्राम गुड मॉनिंग कराची और बेट पर जाने से बात हुरी थी बारिश के हवाले से और बारिश की तबाकारियों की बात हुरी थी असल में तो अगर कहाजा है तो घलत नहीं होगा यह जी बिल्कु थोड़ा सा हर्श हो जाता है लेकिन बात तो सची ही है कि तबाकारियों ही हैं और इस वक जो शायर कराची की सुरत इहाल है जो सबके सामने है और शायद कोई गली कोई सड़ा कैसी हो जहां पर पानी इस वक वारिश का जमना हो बहराल बार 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 यह दावे किये जाते हैं कि पानी जो है उसको क्लियर करवा जब भी भी वो चाते हैं कि वह गालिया ना भाउयां ना खाए twenty to 고 that human LCD को तो सौड़ी से होश के नाखुल लेने पडूेंगे हृषिसी मैं तेवे बाते करक्रोंड मैं इरं though हकीकत से करीब होती है वो बाते कभी कभात करनें पड़ती है उस पाप में जाए ऑह कि भी-कड़ को अभी तक 70 सालों में इस बात का सैंसी नहीं आया है आपके कि उन को जतनी गालियां पड़ नहीं पड़ रहें को जतने तमाशे झ्हेल रहे हैं उनको इस मसले का भी हल निकलना पड़े का अगर उनके हाथ में कुछ नहीं है और अगर वो नहीं कर सकते अगर वो नहीं चला सकते अपनी मज़ी से कहीं इंक्रोच्मेंट साफ नहीं कर सकते कहीं कोई जगा जो है उसको क्लेर नहीं करा सकते हालात को बहुतर तरीके से नहीं कर सकते या तो फिर वो घर बैठें या त इस वक्त पार्ति कर रही है अगर वो सेलेक्ट होकर आई है तो इट मीन्स के बाकी जगा भी सेलेक्टर सेलेक्ट करके लेकर आते होंगे हुकुमतों को ठीक है यह बड़ा पॉइंट है जो मैं आज करने जा रही हूं ठीक है अगर फिर सिन्द की भी बात करें तो सिन्द में सिलेक्टर उन्हें switch करूआ चाहिए तो नहीं बात भी जियानी है हमेशा हम बात की The कुछ करें तो ऑनको भी स्वाध कर राए को उचनी और उस विख वाध कर आ रही है उनको भी इस बात सचना चाहिए और सेलेक्ट हो कि प्लाइनिंग आपके पास क्या है, आपकी स्ट्राटिजी क्या है, किस तरह इन तमाम चीजों को हमी करेंगे, अड्मिनिस्रेटिव इशूज यदिन हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अपनी कपासिटी में रहते हुए, जैसे भी आपने कहा कि अगर आप समझते हैं क सकता है, तो अपनी कपासिटी में रहते हुए कोशिश ज़रूर करें, सिर्फ स्टेट्मेंट दे देने से बाते कर देने से मसला जब अहल नहीं होता, और जैसे भी आपने का सबसे इंपॉर्डन बात तो यह है कि अगर आप नहीं डिलिवर कर सकते हैं, तो फिर आपको रह बड़ी गहरी बात कर दी है, मेरे खाल से इसके बात बहुत से लोग को बुरा भी लगेगा और डिफिरेटली लगेगा भी, चुक्छे इस मुलक में जो सच बोलने की दरपा होता है, उसको पर आपको पता है, उसकी बात बुरी लग जाती है, लेकिन हकीकत यही है, हकीकत बड़ी लगे तो हकीकत से शैद मूह नहीं मोड़ना चाहिए, जो गालिया खा रहे है, उनको भी इस बात का एसास भी हो रहा है, उनको गालिया पढ़ रही है, वो बैड़ जाए, खुदा के लिए उनसे कहा है, वो बैड़ जाए, उनसे बात कर लेंगे, यार अल्ला के व आज़ता हो, विलकुल आपर ठीक हा, उनको अँए अगर मेरा खर्मास बात कर रहे है, पर यह कैसे के बात करूँगे, ये आपने ऐमामलाद नहीं होंगे तो यखिनना, पिर किसी और के लिए उनसे बात करने है, विलक्ने आउक इक वी और काल पर अच्छा, पिर बीख ले यह देखा है ऐसा नहीं है कि काम नहीं हो रहा था बिलकुल से यह बात नहीं की जा सकी लेकिन फिर वही बात है कि जिस तरह नालो की सफाई कल हो रही थी सवाल करता है दमाग यह कि अगर यह पहले हो जाती तो यकिनन इस वक्त इतनी क्रिटिकल सिच्वेशन नहीं होती जो कल हुई है खासवार पर ट्राफिक की रवानी जिस तरह मतास्र हुई है वो सबसादे क्रिटिक अलरी कॉलर को ले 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 तें जी असलाम लेकुम कौन बात करें कहां से वालेकुम असलाम लिजार आता नी बोल रहा हूं जी मेरी पज़रे पाकिस्तान से यह एक मौदबाना क्षवार आता कर वाएगर और मेरी जिन खॉach है भोढ़ा आए लेक्षाग कौन दोल्के लिजा हो घुझेयों अवार पुस्भाद जोई है लिए लेक्र फॉल्वशाद भाना ना कौन MPार ए्ट लिए ठीग वरुए भी असवादश करें जिए बावड दिए भारे भारे एक को ईए पको अभाद आवगा मेरी बॉण कुछी मेरे शाल से तुरी बाराव केमाने अवाद पारे भाराव के बारेand। मैं बालते टौन आओया। यूर में पॉन आए वे छून आए साम आए ऑन भी कर्णा आओनों है। आजा आजा आजाए है। बिल्कुल ज्यादा पुरानी बात भी नहीं है और यह बात बिल्कुल दुरूस्त है कि एक्तिदार में आते ही तमाम लोग जाएब हो गए इनफेक्ट बहुत सारे हलकों से जो मुन्तखिब होकर गए हैं आज उस हलके के लोग जब इस सवाल कर रहे हैं कि यह लोग कहा हैं कह कहां से आये थे किस तरह इनों इनों इलेक्शन लड़ा और उसके बाद यह चले गए और यह जीद अगर गए हैं तो यह कहां चले गए हैं यह वापिस क्यों नहीं आते हैं अलीजदी साब एक हुआ करते थे उनके हलके के लोग भी सवाल कर रहे हैं कि वो कब आएंगे तो इसी तरह और बहुत सारे हलकों में लोग तलाश कराएं अपने अमेनेस को गो कि उनका काम नहीं है यह बात बार बार कहनी पड़ती है उनका काम जब कानून साज़ी है क्योंकि अब इस बात का ख्याल आ रहा है लेकिन जब इलेक्शन का वक्त था तो बड़े बड़े किसी भी नंबर से आपके पास कॉल आए आप में कता है इसको रिस्पॉंड नहीं करना क्योंकि अब ही काम भी शुरू हो कि बहुत सारे लोग आपको जाली कॉल कर रहा है मुझे भी कॉल आए थी जाली कॉल और इविंट थो उस दन तो हम बैठे वे थे मैं अली शर्वर और हम लोग जुजन प्रोग्राम हो तो युजन की बात है और अब हमारे खायर वह चांची के अंकरियां से लेकिन हम बैठे वर इतफाक से एक्दम से ऐसे करे कि कोई भी श कोई आपके पार हमेशन है जिक का यूए नम्बर से कौल आती नहीं है उस पर आप नमबर पर कॉल कर सकते हैं कोई भी वहां से कॉल कभी भी आपको मौसूल नहीं हो सकती UN नमबर से UN नमबर पर सिफ कॉल रसीव हो सकती है आज नहीं सकती हमारे गोली मार में वही हाल है वही है नहीं को नदी में कच्रा पड़ाए पर हमें कच्रा उठाया नहीं ता है पहले कमिश्टर अई ते नहीं दर्खात की दी कि आप स्टाफ को बेने और इतना कच्रा है कि हमारे घरों में पानी आ जाता है मृब स्क्राफ दी करिका आजैसर आप लोगो से आप लोगो जवान है माशायला की आप लाख क्राश सिद्धिक जैसे आदमी को हथकड़ी लगाती है जो का सी साज की उमर किते है पैसरा साज की उमर में तो रहत होती है वेल के टिकिट भी आदा है कौन सा दोट चला है मुझे तो रहना आ यकिन करो मैं सीनियर हूँ कर दोटा है अबेर जापर की तूरी मेर चाफर सरे टर्ण इसा एक कर दो डना है यग वहार को तो रहा ये व्ड शंधितुर फिलता से इनको व्हाए fundamentally तो रूहना नहीं आएगा तो क्या आएगा? वह देख रहे हैं के हमने इस मूल को बनाया है ये मारा बेबी ता और इसको आज क्या कर दिया? मैं इसपी आज तो आज किया झाए रिखा रभायत रही जां, वह तो नहीं बात भी नहीं है फ्रन के ब कृम ऐदें को अनक्त करें बात करें तुर रहे हुआब आपकुन जारे कोबरें करें डौकटर चाहिए प्रवसीजेसज़ी का क्या है आपने अभी दिकर किया है इस बात का आपके प्रोग्राम में जी बोलिये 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 आपके जिकर किया है प्रोग्राम में के इल डीगर कंस्टेक्शन हो रहे हैं जी तो बात ये है कि इल डीगर कंस्टेक्शन जो हो रहे हैं तो इल डीगर जो अकुपेशन हो रहे हैं कबजे हो रहे हैं उसकी भी बाद कीजिए ठीक है ठीक है लोगों ने जो है अपने लोगों के प्राइवेट मकानों पर कबजे किये हैं सरजानी टाउन में मेरा मकान है जिसके एक आदमी 9-10 साथ से रह रहा है और कबजा करके और मकान के तारे तोड़ कर अच्छा और उसके मैं आप प्रोग्राम के उसाथ से बात करना चाहती हूं कि पुलिस उसमें कोई मदद नहीं चाहती है और इस थाने इस थाने इस थाने इदर उदर में जा रही हूं और पुलिस कोई मदद नहीं कर रही है वो आदमी आराम ते रह रह रहा है मैं ही दोर रही हूं यहां काग अब जा बजा नजर आती है और हर तरह इसी तरह के मौमलात है और पुलिस के तो कोई काम करना नहीं है लेंड ग्रैबिंग का इशू है और अदालत चे आपने रुजू करना है इस सारे मौमले में और यह तमाम चीज है इसके ज़रूर कोश्च करेंगे अपनी टीम को किया जाता है और बहुत अफस्स हो रहा है मुझे देखें डॉक्टर फेरात ने इस तरह से कहा और विचारी देखें मकान भी आपका हो और कोई इस तरह से घुज जाए कबजा कर ले यह मैं मुझे समझ नहीं आता है कि लोग यहां पर कहते हैं देखें आप भी आप भूक लुख आप कils लोग हैं कि उत्रों करते हैं कि इसके बार वनकात नमबर देंगे हम और सफाई का बड़ा एंतिजाम हमने कर वह फेरा को पूर कॉस्ट हुद्रों Тут चुछ सब्सक्व उतक्र को अगर कोई अच्छी बात कर रहे तो जरूरी तो नहीं तो ऐसप प्रोग्राम में 38 साल से कहरे रही हुं Japanese करते contractors उस पर भी इस आधा की आदा इमान तो आल्ला तो आल्ला तल्ह यहां आपको दे दिया अगर आपने सफाई रखी, कहते कुछ पी अपने जगा साफ कर के बैठत वरना वो नहीं बैठता यह मिसाल दियाती है, जानवरों की कि जानवर्वी अपनी जगा साफ करके बैठता है उसको भी इतना शहूर दिया है उसको भी आले अले तै तो पिर आप तो आश्रu का निजाम ही नहीं है कोई और सबसे जादा जिसी इसको निगले किया जाता है वो सफाई सुत्राही ही है और दूसरा जहां इन्हों ने ये बात की तो मैं कहते हूं यह पावर की आपकी जो सारी गेम है आप ही समझते हैं कि शहर दुनिया में अगर आप मजबूत हैं आप टा पिज liken drops नहीं होगी ये जो सबड़ किसी का गर ले लिए और आप महां देना पडे गा दे सकेगा नहीं दे आप कर गासों कर दे आप पर जाननूम तौसम्हाएं नहीं है तो आप नहीं देंगे तो पर जाननून अगर आप मुसल्मान है तो आपको ये सारी बाते पता होनी चाहिए करना एजी लोगों को दोबारा मुंता है ये जो सिस्टम चल रहा है जो हमने अपने लिए छूज है ये अगर इसे नतीजे नहीं नी निकलता हुआ हुआ है अगर अगर हमने आवास नहीं उठाई तो इसरा ऐसी ही है बहुत देर से कॉलर हैं, हमारे साथ उनकी तरफ भी बढ़ते हैं, असलाम लेकुम कौन बात करें कहां से? मेरी बात तसली से सुनिएगा और उस पर गौर कीजिएगा और उस पर गौर कीजिएगा तो कराची का एक प्रोफेसर हासन जफर ता जिसे तशद्द करके गोलियां मार के शहीद कर दिया गया था मर ना तो किसी मीडिया चैलंग वह आवाज निकली ना वहा कोई ऐसी बात हुई ना ऐसे प्रोगाम चैले जैसे आज चल रहे हैं तो उन्हों ने क्या तमाम संद्द के मेरों को बुलाके उनकी तरजीहात पूची थी जो आपकी तरजीहात क्या है आपको क्या रिसस चाहिए जो हम आपको प्रोवाइड करें इसलिए के बल दिया नाम तो मेर वजीम अस्तर का है असल दोरिया जो है असल इक्तियार जो है वजिर आला के पास है मैं शाबाशी दूँगा कराची की जमाद को एंग्यम पाकिस्तान को जिसकी ए खातून यूसी 43 जी है शाहीन ताहिर नाम है उनको मैंने खुद बजाते हैं खुद रोड पे देखा है और वो पानी में खड़े होके पानी निकल वा रही थी ठीक है ऐसी बहुत से लोग हैं जो यह काम कर रहे हैं मगर उनको आप लोग नजर अंदास कर देते हैं जो वसाइल है काम उसी में रह के हो सकता है ठीक है, वसाइल होंगे तो काम होगा, वसाइल नहीं है तो काम नहीं होगा ठीक है, सब्वाई साथ, तैंक यू सो वेरी मिच बाच चुकिए, आपने प्रोग्राम में कॉल की, बेराल आपकी अपनी राए है और जहां तक बात आपने का, अके मेर कराची, बेलकुल कभी हमनों नहीं उन्से बात की थी, जो अच्छे काम है, जो अच्छे काम, इनको सराह जाएगा लेकिन सवाल ये पैदा होता है, जैसे प्रोग्राम के आगास में बड़ी तफसील से इस वारे में बात हुई है अगर डिलिवर नहीं कर पाते हैं, अगर इधारात नहीं है तो फिर पुजिशन पर रहने का क्या जवास बनता है कि सवाल आप से होगा और बार बार होगा कियां तक सिंध हुकुमत की बात है बार बार ये कहते हैं कि उनके पास अख्तियारात है और सबसे ज़दा अगर जवाब दे कर कोई है तो सिंध हुकुमत ही है लेकिन इस क्या करें? मजबूरी है ना कोई सुनने वाला है ना कोई बात करने वाला है ना कोई जवाब देने वाला है सब बरियुजमा है तमाम चीजों से एक दूसरे के ओपर जो होगा लगाते रहते हैं और ये एक दूसरे के सब्थोपते रहते हैं कि उसकी जिमेदारी है ये हमारी जिमेदारी है बेराल ये हर दोर में होता है और ये कोई नहीं बात नहीं है लेकिन सवाल ये है कि जैसे भी आप कहा रहे थे कि कराची की बड़ी जमात यतिना तो कराची की लोग वोटर्स रहे हैं सबसे जादा उन्हीं से सवाल करेंगे और और ये सबसे जादा इसलिए सवाल होता है कि उन्होंने आपको वोड़ दिया है जो दूसरे लागों से मुन्तखिब होकर आए हैं बैराल के हलके में लोग उन्चे सवाल करें ना करें उनका मस्ट आए लेकिन ये सबसे जादा ज़रूरी है और क्योंकि बहुत सारे वादे कि जो लोग हैं वो काई ये ही देखा जाता है और बागी पाकिस्तान में यही सारा कल्चर नहीं बड़े शहरों के अलावा लाहर में फैसलबाद में इन शहरों के इंदा यह नहीं सवाल करते हैं confirm। यह बहुत सारी चीज़ एसी है जो शाइड लोग बोग जल्दी भूल जाते हैं, बहुत सारे मॉमलात माजी मैसे रहे है, जैसे अमेडिया के पाबंदि की अगर बात पर नहीं है, सब यहर दोर में होता है, कोई नहीं बात नहीं है, लेकिन अब क्युक्त अब स्यादा हाई कि ऐख बेक्पी जादर जी एक पॉरिक पिया यू रहे जी आपकी फॉल का सिलसिदा जारी रहेगा थैंक्च इसका सब्सक्राइब करें आपको सब्सक्राइब करें आपके पासुपेशन ज़रूरी है एंगे एंगे डिक ने आपको खुश्राम देथ कहते जूँ और ब्रेक पर जाने से पहले बात हो रही तीरे खबरों पर आपके कोल्स दीजा रही थी और अबी भी आपकी कॉल का शिलस्रा जो है वो जारी रहेगा साथ मैं अगल भात हो कराची के हसा बात हो फुरे परेक्सान की काराची की तो बात हो ब्रूट to probably में तो खराब हैं कि वहड़ा सी कोई दार आए लाज लिए कराची वह आणे कारची की अजर कि बारी साथ यफ़ doesn't masih कराची की अडिक त Auba आजर कराची से भात चाहिए कराची से भात ? है तक तक समय भीतुर द्हाल गीमारा है, व्रज Syrian का क्ता थी किस्माने किन अनु कुछेया तो यह राज ती के है कि थी मेडिया है, अब माजे किया खिरी बने की है, यही रहा है जो मैं आपको बताई थी, हम खुद उसको कल अब मिने ऐसे क्ल जी बड़ा मसला था करें तो करें क्या जब कुछ आ रहे हैं तो फिर बन्दा पागल हो जाता है वह बार बार की जाया है चेंज करें करें कि करें क्या मिल्कुल आफ ने सही का यह वोल्टेज की जो फ्लक्ट्ट्वेशन है ये सारा दिन ही रही है चंद एक जगाओं पर जहां पर बराइना मुझली आ रही थी बागी ये कि पूरे शहर के अंदर ज्यादतर चोटे बड़े लाकों से ही इतलात मौसूल हो रही थी कि वहाँ पर जो है वो बारा चौदा सोला ये सत्रा गंटे इससे भी जादा कुछ लाकों में 24-24 गंटे जो है वो लोड शेडिंग रही है बहुत सारे किराची के लाके इसके अंदर शामल है बारерж जैसे ही बरस्ती है ये चंद बुंदे बरस्ती है इसी तना की सुरत आल रहती है और एक अजीब बात है कि हर दफ़ाए ये बाते करते हैं हर दफ़ाए इन तमाम चीजों की निशानदाई करते हैं लेकिन इसके बावजूद कोई इसके उपर ना एकशन लिया जाता है ना इसके पर काम किया जाता है नाई इस इदारे के हiqu CB कोई एक्यारिट ही है सब वह बस नजर आते हैं या पनी मनमानियों का स्लऽना हमेशा जारी रखते हैं इसी तरह की ग्रक्वर्षट पर फिर्फारमंशं की नजर आती है बारिशों में खास दोर पे लेकिन ना कोई इंसे सवाल करता है ना कोई बात होती है चंद एक जगा पर ये खबरे भी चल रही थी कि गवरनर साब ने फून कर लिया है कि एलेक्रिक को और उनके हुकाम से ये वज़ा भी जानने की कोशिश किये लेकिन उसके बावजूद मसला तो हल नहीं वाना होना था ये बात भी सब को पता है कि आप ज जो जम्यदार है जब उनसे सबहल किया जाता है कि इन तमाम चीज़ें को कौन तरुस्ट करेगा तो गो कहते हैं हम लेकों बेबस हैं हमारे पास एक प्याराद नहीं है तो देख रहें और ये कोई नहीं बात नहीं जैसे बार बार दोर आ रहें कि आगे भी अगर कभी कोई मुंसोन आएगा तो यही सूरत हाल होगी यही आपके नाले भरे बहुए होंगे इसी तना आपकी सड़के टूटी होई होगी कच्रे के ढेर लागे होंगे तो सूरत हाल में कोई तब्दील ही होती ही नज़र नहीं आरी बेराल देखना यह पहले जो बड़े दावे किये ग क्योंके 11 साल यहां पे कमभेशन की हुकोमत को होगा है क्योंके इस से पहले भी उनीकी हुकोमत थी लेकिन डिलिवर क्या किया हो भी सबकसाने है तो जरूर सवाल जरूर होगा जैसे कल भी बात हो रही थी कि सिन्ध हुकूमत की कितनी responsibility है सिन्ध हुकूमत से भी जरूर सवाल करेंगे लेकिन नतीज़ आपको पता है कि क्या निकलना हमेशा हर बार की तनासिफर ही रहेगा नतीज़ा जब भी वजीर बल्दियाट साथ सवाल करेंगे वो यह कहेंगे जो दीगर बल्दियाटी दारें हैं की जिम्मेदारी है वो कहता है वजीर बल्दियात की पैरा जी ये समझ में ना आने वाली है कि एक कहानी है आचाँ थे मैं आपको एक बात चूप करें थी लेकिन थोड़ी सी अब स्टेटमेंट्स की बात करते हैं जो कल पुलिटिकल हमारी हैपनिंग्स रहीं सबसे इंपॉर्टन ये कि जजाजारी साब ने का जी हुकूमत हफीज चेक को भी जेल में डाले और पूछे अर्बो रुपय कहां गया तो ये बड़ा फॉर्टिनेंट वेलेड पॉइंट था कल कि अगर आप पुराने लोगों को पूछ रहे हैं उनको पकर रहे हैं कि पैसा कहां गया तो हफीज चेक साहब उसा फानेंस मिनिस्टर थे जजाई साब की हुकूमत में दैन ही शुड हास्टो बी और अंडर दी इंकॉईरी के जी उनको भी पूछ है उनके जितनी भी टीम है ये करवड है और इसी टीम के एक नमाइन दे ते बड़े ऐहं पोस्ट होती है वजीर खासा की जब वफाकिए वजीर खासा उता है जुक हम पौस्ट होती है और जो भी पैपल्सपारटी का दोर हऑं ही झार ये वजीर खासा थे और अगर बकॉल delegation लगाया जाता था हमेशा से यह बात का कह देते हैं इसमें कोई वो नहीं है कि I.M.F.K. planted जो हैं वो finance minister है हर दोर में यह बात की जाती थी तो अब अगर यह यह आई मेफ के जो planted अगर finance minister थे जो आज आपके साथ हैं तो सवाल तो इनसे किया जा सकता है कि माज़ी में जो corruption हुई है उसमें उनका कितना रोल रहा या अगर उनका रोल नहीं था तो तमाम चीज़ों को witness तो कर रहा है थे तो क्या क्या चीज़े उन्होंने विटनिस किया उसकी निशानद़ी तो कर दे ज़रा ताकि मामला जो हो असान हो जाए केस थोड़ा सा असान हो जाए तो ये एक बड़ा valid question है और टाइमली उन्होंने इस सवाल उठाया है तो ये इस तरह और भी बहुत सारे लोग हैं जो आपकी टीम का हिस्सा है माजी में जो corruption हुई है उसके बारे में आप अगर उनको question करें तो अच्छा होगा लोगों को जरा पता चल जाएगा कि transparency जो हुआ आगा ये शफाफियत आ गई है और ये भी पता चल जाएगा कि आप कितने sincere हैं कितने serious हैं corruption को खत्म करने के लिए जुसितान जी कल FATF तजावीज पर भी अमल दरामत चुरूँगे जिसके नतीजे में बलचस्तान में पचपन मुकदमात को दर्श किया गया है साथ इसाथ जी 29 अफराद कर लिए गया है मलचस्तान से जी देखें FATF की कंडिशन्स हैं उसके उपर आपने अमल दरामतों करनी है अभी आप उनकी वॉच्छ लिस्ट में फिर क्रेय लिस्ट के अंदरा आपको पता है प्रलचस्तान अलड़ी बिकमिंग वरी सेंसिटिव वरी सेंसिटिव अगर कहा जाए तो यह गलत नहीं होगा मजीद हसास होता जा रहा है और बहुत सारे मुबस्रीन और हमारे जो तज्यकारे वो यह बात करते हैं कि जी अगर इसी तरह सीचुशन आपने बुलचस्तान में रखी तो फिर जो है वहां क्योंकि आपको मालूम है कि हालात बहतर नहीं है वहां लोग का स्टांस एक थोड हमारा हिससा तूट चा है तो इससे बड़ा लॉस मेरे खाल से कोई और नहीं होगा अगर होता है मुलकों कि पहले भी हम देख चुके हैं बंगला देश आलरी हमारा एस इंडिया जो है और वेस्ट इंडिया जो है रहा सा आलगल हमका मारा हो गया तो यह हमारे लिए एक बाद होगा कि बंगलादेश के टाइम पे जो इंडियन एजनसी से उनका बड़ा रोल रहा था और बड़ा उनका इंफ्लिएंस था जिसकी वज़े से तमाम मामला उतुए बहराल ये तो एक बड़ी तवील बैस है लेकिन वो इंफ्लिएंस वो यहां पर भी इस्तमाल करने की है यहां पर जो है मौनों के अंदर इंडि विर यहां पर जो सेपरिटिस वोमिंट चल रही है उनको सिपोर्ट कर रहे हैं तिरेकली ऐन दिरेकली तमाम तरीके को से तू यह वे भी बहुरा वे यहां जिनbाट बहुत है तो जिन चीज चीजों की निशानदहीं की गई है ban outfit से, उनके account से, उनको freeze करना है और ऐसी transactions जो हुई है, जिस organization से, इंस्टीशन से हुई है, उनको भी देखना है और उनके खिलाव action लेना है तो यह सारी situation तो रहेगी, देखे पाकिसान इस हवाले से पूरी दुनिया में बहुत जादा criticize किया जाता है क्योंकि यहां पर बहुत सारे organizations को, बहुत सारे ban outfit को, बहुत सारी इस तरह की institutions को easy access था अब गो के नहीं है, लेकिन माजी में यह रहा है, जिसकी वज़े से बहुत जादा criticism रहा है तो बहराल आप इन तमाम चीज़ों को दुरूस करने का वक्त है one of situation आपके लिए critical होगी और खास तरह पर जब आपके जो आपके जो आपके आपका दुश्मन मुल्क है, जो आपकी neighboring country है वहर तरह से कोशिश करता है कि तमाम चीज़ों को highlight करें, जो flaws हैं उनको ज्यादे-जादे highlight करें आपके बड़े-बड़े platform के ओपर ताकि पाकिस्तान के खिलाफ जो मजीज जो sanctions लग सके या उनको रिस्ट्रिक कि अब तुकर नहीं सकता कुल-भूशन वाले मामले के बाद आपने देखा कि इस तरह से आलमी अदालत का फैसला आया बड़ा हमारे लिए हक में आया और हता है इनकी हवाले से बार मिलिचोатив होते वह इस तरह का स्टेटमेंट दे का", तो घेड़े हमारे अर्ट होना भी एओए यसीजが के सीज़ वहारे लिए हरायिए उनली ओग होना हृना भी है जो बहुत सारे बार पड़ाई भर बाद में आके चाहते ना चाहते भी भी अगर जो भी अगर उस तरह उस तरह का बढ़ा इस तरह का बड़ा सानिय हो जाए तो फिर फिर उल्टीमेटली इल्जामबाद भी उन्ही को भूगदने पड़ते हैं जो आपकी असकरी और स्यासिय तो यह हम देखते हैं कि बहुत सारी इस तरह की हमसे माजी में गलतियां हुई है जिनको अगर अगर अब रिपीट किया गया तो हम वह लाउस बेर नहीं कर सकेंगे पाकिस्तान मजीद बहुत पीछे चल जाएगा मजीद अपनी जो साख है मजीद जो अपनी इसकी पहचान है वो डाउन हो जाएगी कि अभी हम देखें तो हमारा बड़ा अच्छा एक इमपेक्ट पढ़ रहा है बहार लेकिन जो अब यह फैसले आ रहे हैं जो इस वक्तान का सिनारियो लेकिन अगर इस तरह का सिनारियो रहा तो पाकिसान के लिए बड़ा डामेजिंग हो जाएगा म आपने ब्रूट ही का कि अंद्रूनी मामलात को दरूस्ट करना ज़रूरी है अंद्रूनी मामलात को समझना ज़रूरी है सबसे ज़्यादा ज़रूरी है बेराल जी ही रिस्पॉंसिबिलिटी है जितने भी रूलर हैं उनकी की तमाम मामलात को देखें और अवामी मसायल को समझें सबसे ज़्यादा रूसरूरूरू एक अच्छा फैसला वो भी बात करते है जी जी कि हमने जब उसका फैसला हुआ था बुरा तो हमने उस पर भी बहुत तनकीद की थी और अब हम देख रहे हैं कि प्रिटिसाइज किया था लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि वफाकी वजीर बराए इंसानी हुकुक शीरी मजारी साहिबाने जो सिद्वे मकरर किया जाने फोकल परसेंट बराए इंसानी हुकुक थे इफ्जिखार रहमत खान साब को ओदे से हटा दिया गया था लेकिन अब लग हटा दिया गया कि वो सोचल मीडिया पर और फिर मीडिया ने जब प्रिटिसाइज किया इस बात को और उनक अगर ये भी कहा जब टुछ किया कि काश में ये नहीं होता काश ये फैसला नहीं होता तो रिग्रेशन है कि उनको इस बात का एहसास भी है ये सबसे अच्छी बड़ी बात है मिरे खाल से और हकूमत को अगर अपने पॉलिसी का ख्याल हो रहा है गलतियों का एहसास हो रहा लेकर फिर अगयन वही बात है कि फैसला करते हैं क्यों नहीं सोचते हैं क्यों नहीं डिसाइड करते हैं अच्छी बात है कि अद्राक हो गया जात का बहुत अच्छी बात है कि फैसले को उपर नजासानी करके उसको चेंज भी किया गया लेकिन खुदा के लिए करते हैं कि ह निशान्दाई ही हो जाती है और यह जरूरी भी है वैसे तो बहुत सारी चीज़े हमें सीखने की जरूरा थे लेकिन सोशल मीडिया के ओपर कमसकम यह हो चला है कि इन तमाम चीज़ों की अपॉइन्मेंट्स हो रही है यह भरतिया होती है तो फॉरण से जो है लोग आवाज गई इस चीज़ की निशान्दाई की गई यह वैसे तर जासे के जरताज खुलक अपनी बेहन वाला माँ जी बिलकुल बिलकुल यह बात दुरूस्त है और यह समझदार लोगों का काम होता है तरीका होता है श्रीमजारी साहिबा उन्होंने बड़ समझदारी का फैसला किय यह बिलकुल कि उनको उक्तिंके उद्धे से फौरण चाटा दिया यह सबसे जाता जरूरी है वरना इस से पहले माजी में इस तरह नहीं हुआ करता था नए हमारी रीत रही है कि हम लोगों को अपॉइंट करते हैं अपनी मरजी से ही हैं हमेशा हम अपने लोगों को नावा जाने की जड़ा भी है वहीत सखार अमेद खान सब्सक्राइब जो एक अलेक्शन में भी बड़ा पार्टिसिपेट किया उन्होंने मुझे लगता है कि इस तरह का किया गया और उसके बाद अब चुक एलेक्शन होगा और हार भी गए है तो वापस ले लिया गया है और यह भ जो सब्सक्राइब है तो सब्सक्राइब है है इसे हैते वाजित जा जाने कारा के पार्टिस अद्माइल हो जिक्ता बेसरीत जाका है अन्हे यह को तो सब्सक्राइब करगे जटे मैं आपको फून करने की कोशिश कर रही थी कि खुदा के लिए इन लोगों को कहें अकल के अंधोकों के देखें ये वजिर आईला कि खिलिप्टन का डिफाइंस का दौरा कर लेते हैं इनसे कहें या आप महले गलियों में देखें ये थड़कों पे देखें गलियों को छोड को ठ至 न अदर न अदर खिखा सिंग कर ले अधिन्ह आप कारें दौरा कोई हमारे पिशली थाइन वार्भा है support बहुत पुछे हैं मैं यह सोच्छी हूँ कि हर बात में बैठके हैं ओन लाइन, ऐन प्राहई राषथा लोगों से, इसनी मुझे इन लोगों से श्कायते हैं अपनी हुकूमतों से अपने उनसे हैं कि मैं नहीं कह सकती, वो बाते आप लोग के भी बढ़नाज से भार होगी, लेकिन स्कुम ये जो आम बाते हैं, को तो पूरा करें ये लोग। आप ना इंशासियों के बात छोड़ें, जो ना इंशासिया होती है, तो हमारे साथ किराची आलों के साथ, जो आलंगीर साथ बड़े बंद रहें किराची आलों के हमदर्ड दकन चोड़ी करके, वह का निय आप करें तो तोटी फढ़ें जाए करें यहां से जाये आप रङ्टे करें जाए यहां से जाए नौत नासमार में जो इनने चाहिए जो इनने पारीज सब्सक्राइब आप करें लुग ही आप समय करें ब दिया है, कि अपर श्यू बदे यह लोगो दियुक्तुर अग्मारी किस्क्राइ शिर्ण दिन भर शुर्ण का प्रखों राय। उन्यस हाथ का शुर्ण पैजल आगल में हमात भर क्रेसे पाई, स्थेंवान मेफान फॉक्रा ऐस में बढ़ेती हैं इसनेzeit पातल है। एक लिए अरितने करें काम आदमी बाहर निकला है। तो रक्षा वाला, टेक्सी वाला, कोई भी आप बात करें, सब यही रोना रो रहे हैं, कि इस सिमत ने तो हमारे लिए बड़ी मुसिबत कर दिये, हम बच्चों के दो वक्ती रोटी के लिए हम परिशान हो गए हैं, अब आप ये बताईगे कि जिसके पास नौपी नहीं है, वो आगर चोड़ी है, जाका करें, तो उस पर किसका इल्जाम है, किस पर आईगा ये बताईगे आप, कौन अपने बच्चों को अपने घर वालों को भूख से तड़ाता देखेगा, बीमारी में मरता देखेगा, आप इतना तो सोचते हैं, अपना भर लेंगे, अभी अवाम का कोई नहीं सोचता है, इतने टेक्स लगा दिये, इतने टेक्स लगा दिये, कि अब आपको क्या बता हूँ, एक ब्राइंड के लेने गए, उन्होंने पाइंट सो रुपे सेल्स टेक्स ले ले लिये, अबल तो हम तो पहले से ही साबून और हर चीज़ पर टेक्स इसी में टेक्स होता था, लेकिन अब इजाफे टेक्स लगा के हमें और ज्यादे इन्होंने परिशान कर दिये, ठीक है, ठीक है सार, बोश्यक्री आपने कॉल की, प्रोग्राम के अंदे तमाम मसाइल के पर आपने तफसील से गृत्गू की और हमने आपको पूरा मौकर भ के यह जाए तरि बीद बिल जैदार आ रहे हैं, लोग परीशान है, बन्यादी जरूरतों से महरूम हैं, अब ऐसी सुरत में क्या किया जायर जाये असे कि caveat क्या कर सकते हैं, यह बैठ के हम हम भी सोच रहा हैं काफी देर से किया क्षिए हैं के उपर क्या किया जा सकता हैं? बहुत सारी चीज़े हैं समझने की जरूरत है और हमें खुद को भी ठीक होने की जरूरत है बहुत सारी चीज़े क्योंकि हमारी अब आदत में शामिल नहीं है तो अपने आपको पहले ठीक करना है और यह बात रोड़ी सी तल्ख लगेगी आप कहेंगी एक ऐसी बात है कि हम कि निशान दिए कर रहे हैं, खुद को ठीक करने की बात कर रहे हैं, तो खुद को ठीक करना ज़रूरी है, हमारे भी जो तोर तरीक हैं जरा इसके उपर एक दफ़ा नसर डालें, अपना मुहस्वा करें, तो अंदाज होगा कि बहुत सारी खामियां हमारे अंदर हैं, गलती हम कर रहा हैं बार बार गलतियां हो रही हैं जिसकी वज़े से ये लोग बार बार मसल्ट किये जा रहे हैं और फिर नतीजा यही निकलता है तो इन तमाम चीज़ों को भी देखने की ज़रूरत है आप यकिनां बिजली का इस्तेमाल बहुत महतात होकर करती हैं लेकिन हमारे मिज आप यकिनां नहीं तमाम चीज़े फॉलो करती होंगी नहीं आप इतना वो करती होंगी लेकिन मैं अकर पूरी सुसाइटी की बात करूं पूरी हमारे मिज़ाज में शामले इन तमाम चीज़ों का ख्याल हम बल्कुल नहीं करते हैं यार ये बचारे क्या करें लोग आप चड़ेंगे तो नौ लोग वैसी बिचारे कल मर गए करण लगने से अब आप बताएं कि क्या करें बंदा तो ये तो बहुत ही जादा अभी तो ये मैं तो कह रही हो अपने अपने बिजली घर लगा सकते हैं और क्या करेंगे ये हो सकता है और तो कोई हल ही नहीं है इसके मुझे लगता है कि ये जब तक कॉम्पेटिशन मार्केट पे कोई कॉम्पेटिटर नहीं आएगा नेक्स अब तक ये बिजली का मामला हल नहीं होने बिजली गैस इन सबका जब तक इनके कॉम्पेटिटर आप मार्केट में नहीं लाएंगे ना तब तक ये बदमाशियां का इसमें मुफाद जो है वो पुशीदा है इस बज़े से वे तमाम चीज़े होने देते हैं वरना पूरी दुनिया में यह होता है कि आप हर जगा जो आपकी बिजली होती है उसके बिल्ज जो जैसे हम तो जमा कराते हैं यह पोस्ट पेड होता है यह इस्तिमाल करने के बाद वहाँ पर प्रीपेड सिस्टम होता है जैसा आप मुबाइल के अंदर जितना बैलन्स आप चार्ज करवाते हैं उतना ही इस्तिमाल करते हैं और जब वो खत्म हो जाता है तो फिर आपकी कॉल नहीं लगती तो इसको प्रीपेड सिस्टम या मीटर्स को प्रीपेड करना अगर ये नहीं करेंगे तो इसी तना ये अंदेर नगी रहेगी अपनी मर्जी से बिल आपे रहेंगे अगर आपको 20,000 रुपे की बिजली खर्च करनी है तो आप 20,000 रुपे का कार्ड लेकर चार्ज करना है अपने मीटर में और फिर 20,000 की बिजली आप इस्तिमाल करें औ वर्यूद करेंगे तो इसलम्लिकम इसलमालीकम इसलमालीकम मैं रिवस्लागीब। नहीं होता है ओल्ậвर, कराच्ची में से झालिक है जाहिए अपनियू आप इल्ग नहीं है यह जो कॉर्डिनेट करें सुप्रेम कोड के फैसले पर अमल करवा है तो वजह ही रिक्रेस्ट कर चीफ जस्टिस साफ से वज़िर आजम से हमारे अच्छा अच्छा यह एक चीज़ और आपको आवाज आ रही है हमारी आप पर्मिनेंट हुए हैं आपकी जॉइनिंग कब से ह अच्छा आप रिटार्ड हो चुके में हैं वरना यह भी मामला आया था कि 2005 से जो मलाजमीन अभी तक जो भी पर्मिनेंट नहीं हुआ है बहुत सारे और भी मसायल है नहीं वह सच्छा नहीं है चालने ठीक है इस वारे में सुप्रिम कोड का ओडर आगिया जी पीटीसेल का अचर्णा है तो अचर्णा कोड़ी वह बाद से मामला क्लियर ही नहीं हुआ थासलात से जो पर्मिन आनी थी आई थी वह पर दूस्टे लेंट का एक बड़ा शूप पाहिसान टेली कम्मूनिकेशन के अंदर रहा है लेकिन अब तो यह तो पैस्ला आगा एस प्रेम कोड कर प्रिश्नर के वाले से और उनको इसके लिए करना पड़ाईगा तो अब यह के प्राइविट कंपनी वो इस्टेकों थे बड़ा स्टेक्षर को बाइए, बिलिवर करें, वो नहीं करें रहा है, वो कहाता है जब तक झार रहा हुआंगे, तब तक हमारे भी प्राइब करेंग क्या remembers दिए रल्याद की पार्षान की एक जाय15 में अबना आपसे हलें तरह,bekway देशड़ क मीन कोकु दो diapers रहे हो लिए में호े का सिर्ओन राइं है अब ही प्लिएत दिए पार्षान की जाय18L यहार यहारा है ते पीस इसे जाव प्रेज़न सेते हैं कि अभी तक रेलवे का निजाम आये थे बड़ी बाते करते करते लेकिन वह बाते हुआ हो गई है साध रफीक के लोहे के चने निकालती है सब कुछ कर दिया बन कर दिया साध रफीक अंदर उसकी पूरी टीम अंदर है उसके बावजूर भी उनसे महकमा नहीं चलाए जाया रहा ना वह वह इस बात के तमज़ो दे रहा है कि जी इसको जो है वह कहते हैं सॉफ्ट कॉपी पर करें इसको अब्रूग्रेट करें ए टिक्टिंग का या निजाम लेकर आप ऑनलाइन का कुछ भी हो रहा है ते जाद कि आपने लिए अब बाता देते हैं कर बाताधिक कने या आज चेरा कि वह किदक्राने लागग चाहा है और यह भी बता देंगे कि निया पग़ली कि यह बात बिल्कुल दुरुस्त है कि पसेंजर इसमें सबसे जादा परिशानी का शिकार हैं मुझकिलात हैं उनको क्यों के अभी तर दे लिया था इसा दुमर को निकाल दिया जो बहतरीन खिलाडी था सबों को निकाल दिया लेकिन एक शेख रशीद है जो कि नहीं समल के दे झाल चैले लेगे डिया यह उसलिए है कि उसको कुछ छेड़ेंके तो सबस्जा को और उसको करें शरी मिनिस्टर को दे सकते हैं जब वजर दाखिला की on छो यह उन कि नहीं समाने जा जारे थे मों банा हिए जासरा ह्साथ दे दी इंट बेगा उर्फ तो आपने ठीका कि क्या भी तक डिलिवर किया है जितने हाथसात अब तक हुए हैं बड़े अफसोसनाक वाकियत अभी तक पेश आए हैं तकरीब असी या चोटे बड़े हाथसात हो चुके हैं लेकिन उसके बावजूद जो है वो यह समझते हैं कि अभी तक समीर पर बोज नहीं है स्टेटमे इसमेर के अब पर बोज नहीं है कितनी जानों का इसमे नुकसान हो गया कितने हाथसात के अंदर और अभी पी तरह की लावबाली स्टेटमेंट इदर उधर की बातें किसका करियर कितना है किसमे क्या करना है रिए इक्स्ट्रीमियर शेम्लेस पीपल अच्छी कुट नोट understand and care about the people जिनके सर पर चड़कर आए हैं जिनके लिए कंटेनर ले लेकर घूमते थे पूरे पाकिस्तान में और बाते करते थे आज उनहीं के लिए वो कोई काम करना नहीं चाहते हैं आपने सही का ये वाकी एक बड़ी इफसोसनाक बात है और अब देखते ही है कि इसके उपर इमरान खान साथ क्या एक्शन लेते हैं जैसे भी बात हो ली थी हमारे कॉलर जो भी बता रहे थे कि इसको मर्बूत बनाना चाहिए निजाम को दुनिया में इतना एडवांस रेल्वे का जब निजाम हो चुका है एक ऑं-लाइन आपको पता होता है तो आपका निजाम ऐसा है ही नहीं पूरी दुनिया में एक मिनट ताखीर के बारे में तस़ाँ नी किया सकता आपस ताना का मिनजाम है एक मिनट बהफ़ दूर की बात है सेकंड के अंदर भी तस्वर निकर रहा है बिल्कुला आप्ट करना नहीं चाहते ऑप्षन परिशान है नहीं चाहते ना सफाई का इंतिजा में अब ना वो जो अच्छी ट्रेन चलने का जो था मामला की जी सफाई सुतराई और बेटर कंडिशन में वह भी नहीं है वक्त पे जाएं किसे और तरही किसे करें इससे बैठर है कि फिर हम आप्ट ही ना करें किके अगर आप चार-चार-चार गंटे आप लेट होंगे तो आपके लिए वह खौरी है बत्रीन खौरी है और टाइम इसमनी इस देज इस देज विव जस्त वेस्ट समबडी स्वारी इस ताइ इस दिश्ट किये दार रहे तो अपने फिर्ट कर अइंड करेंगे की कौल्स का सिल सिलाय जी इस बाहत है परे पाकिस्तान से आपके बहुत शुक्रिया कि आप ने कॉल्स की हमें कि बिताष है बास के बात करते हैं जी बात चार्जाएगरी करते हैं जी अज आज वाडर को भी मदूद नहीं किया जो शेर की सूरते हाल रही है इसके पर बात करना असर भी ता कल इंशाला मज़ीद मुज़वात होंगे मज़ीद हमारे साथ चार मेमान होंगे उनके पर जरूर कुफटू को करेंगे प्रोग्राम का वखत मौता है महमलियासर रिदा सैफी और